आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने वृत्त के बाहर स्थित बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखाएँ बनाना सीखा था। आज इस वीडियो में हम इस पर आधारित उदाहरण देखेंगे। 5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के केंद्र से 10 सेंटीमीटर दूरी पर स्थित किसी बिंदु K से वृत्त पर स्पर्श रेखाएँ खींचिए। सबसे पहले किसी बिंदु माना P को केंद्र मानकर 5 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त बनाते हैं। अब केंद्र से 10 सेंटीमीटर दूरी पर एक बिंदु K लेते हैं, जिससे रेखाखंड PK मिलती है। क्या आप बता सकते हैं कि इसके बाद हमें क्या करना होगा? अब हम रेखाखंड PK को समद्विभाजित करेंगे, जिससे हमें रेखाखंड PK का मध्य बिंदु M मिलता है। अब PM तथा MK को त्रिज्या मान बिंदु M से एक वृत्त बनाते हैं, जो पहले वृत्त को बिंदुओं S व T पर प्रतिच्छेद करते हैं। बिंदु K से बिंदुओं S व T से होकर जाती हुई रेखाएँ खींचते हैं। यह रेखाएँ KS व KT वृत्त की उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाएँ हैं, जिनकी हमें रचना करनी थी। चलिए वृत्त की स्पर्श रेखाओं पर आधारित एक और उदाहरण देखते हैं। केंद्र O वाले वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएँ इस प्रकार खींचिए कि दोनों के बीच 60 डिग्री का कोण बने। क्या आप बता सकते हैं इस प्रश्न में अलग क्या है? हर प्रश्न की तरह इस प्रश्न में भी हमें एक वृत्त और उसके केंद्र के बारे में पता है, परंतु इस प्रश्न में हमें बाह्य बिंदु व वृत्त के केंद्र के बीच की दूरी न बताकर स्पर्श रेखाओं के बीच बनने वाले कोण के बारे में बताया गया है। आइए देखते हैं इस प्रकार के प्रश्न को कैसे हल कर सकते हैं। सबसे पहले इसके लिए हम एक कच्चा चित्र यानी कि रफ डायग्राम बनाते हैं, जिसमें एक वृत्त जिसका केंद्र O है, जिस पर दो स्पर्श रेखाएँ माना PA व PB हैं, जिनके बीच 60 डिग्री का कोण बनता है। अब हम इन स्पर्श बिंदुओं A व B को केंद्र O से जोड़ते हैं, जिससे हमें चतुर्भुज PAOB मिलता है, जिसमें कोण APB 60 डिग्री है तथा कोण PAO व PBO समकोण है, क्योंकि PA व PB स्पर्श रेखाएँ तथा OA व OB वृत्त की त्रिज्याएँ हैं। क्या आप कोण AOB का मान बता सकते हैं? बिल्कुल सही। चतुर्भुज के चारों कोणों का योगफल 360 डिग्री होता है, इसलिए कोण AOB का मान 120 डिग्री होगा। इस तरह हम अपने कच्चे चित्र को पूरा कर लेते हैं। आइए अब इस कच्चे चित्र को ध्यान में रखते हुए वास्तविक रचना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बिंदु O को केंद्र मानकर एक उचित त्रिज्या का वृत्त बनाते हैं। अब इस वृत्त में 120 डिग्री का कोण बनाती हुई दो त्रिज्याएँ OA व OB खींचते हैं। अब इन दोनों बिंदुओं A व B से होकर जाने वाली स्पर्श रेखाएँ बनानी होंगी। क्या आप वृत्त पर स्थित किसी बिंदु से स्पर्श रेखा की रचना कर सकते हैं? हम जानते हैं कि स्पर्श रेखा त्रिज्या पर लंब होती है, इसलिए हम बिंदुओं A व B से लंब खींचते हैं, जिन्हें आगे बढ़ाने पर दोनों एक दूसरे को बिंदु P पर प्रतिच्छेद करते हैं। इस प्रकार हमें दो अभीष्ट स्पर्श रेखाएँ PA व PB मिलती हैं। जांच करने पर आप पाएंगे कि स्पर्श रेखाओं PA व PB के बीच कोण APB 60 degree के बराबर है। आज इस वीडियो में हमने वृत्त पर स्पर्श रेखाओं की रचना पर आधारित कुछ दिलचस्प उदाहरण देखे। उम्मीद है कि आपको वृत्त पर स्पर्श रेखाओं की रचना करना अच्छे से समझ आ गया होगा।